नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो, जैसा कि आपको मालूम होगा कि हम लोग यूपीएससी के लिए एक फ्री क्रैश कोर्स रन कर रहे हैं जिस पे बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है हमें स्टूडेंट्स का। और ये वाला जो क्रैश कोर्स है ये आने वाले यूपीएससी के 2020 के एग्जामिनेशन के लिए बेसिकली लाया गया है। यहाँ पर आपको बता दूं, यदि आप हमारे साथ पहली बार जुड़ रहे हैं, क्रैश कोर्स को हमने कुल मिला के तीन पार्ट्स में तोड़ा हुआ है। वो पार्ट्स टाइमलाइन के हिसाब से यहाँ पे तोड़े हुए हैं। सो, सबसे पहले आपको मालूम होना चाहिए कि पिछले साल के जून से लेकर के इस साल की फरवरी तक हमने सेट वन रिलीज़ किया था। सेट वन यानी कि सेट ऑफ वीडियोस जो हमने इस टाइम पीरियड को कवर करने के लिए रिलीज़ की थी। इसमें लगभग 50 से भी ज़्यादा वीडियोस थी जिसको यहाँ पर कवर किया गया था। उसके बाद दूसरे भाग में हमने यहाँ पर कवर किया मार्च, अप्रैल और मई, यानी कि मार्च से लेकर के मई 2020 की वीडियोस को, ठीक है। और क्योंकि यहाँ पर वैसे तो कायदे से यहाँ पर आपका क्रैश कोर्स समाप्त हो जाता मार्च, अप्रैल, मई तक, लेकिन क्योंकि इस बार जो है आपका Prelims एक्सटेंड हुआ due to the pandemic, so हम इसके बाद एक तीसरा भाग भी लेकर आएंगे जिसमें कि हम जून से लेकर के अगस्त तक के Current Affairs को आपके साथ डिस्कस करेंगे। सो, कुल मिला के ये तीन बड़े-बड़े सेट्स हैं और हर सेट में, फॉर एग्जांपल इस सेट में 50 प्लस वीडियोस हैं, इस सेट में लगभग 15 से लेके 20 वीडियोस हैं जो कि हमने रिलीज़ की हैं। दो तीन वीडियोस और बच गई हैं जिसको रिलीज़ कर देंगे, उसको मिलाकर 20 वीडियोस हो जाएंगी यहाँ पर। एंड इस सेट में भी लगभग 20 वीडियोस हैं। सो यहाँ पर ये सारी की सारी वीडियोस आपकी Current Affairs को पूरा कर देती हैं। वीडियोस की लेंथ बहुत ही छोटी है, यदि आप इसको शुरू से फॉलो करते आ रहे हैं आपको इसको कंप्लीट करने में बिल्कुल भी तकलीफ नहीं आएगी, राइट। सो चलिए यहाँ पे हम स्टार्ट करते हैं इंटरनेशनल रिलेशंस के सेट 4 को। सेट 1, 2 एंड 3 हमने जून से लेके फरवरी में कंप्लीट किया। सेट 4, 5, 6 हम मार्च, अप्रैल, मई में यहाँ पे आपके साथ कवर करेंगे, ठीक है। सो ऑल्सो अगर आप पुराने वीडियोस की प्लेलिस्ट को देखना चाहते हैं सो नीचे या तो आपको कमेंट में पहले कमेंट जो कि StudyIQ करता है वहां पर आपको मिल जाएगा पहले कमेंट में, या फिर आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल सकता है। ये सारी की सारी वीडियोस आपको उस पर्टिकुलर प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। राइट नाउ चलिए स्टार्ट करते हैं। इस लेक्चर की पीडीएफ को अब आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम चैनल से कर सकते हैं। इसके अलावा सोशल मीडिया पे भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। एक बहुत ही अहम और बहुत ही महत्वपूर्ण कोर्स हमने लॉन्च किया है StudyIQ की ऐप के ऊपर। इस ऐप को आप गूगल के प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। और ये वाला जो कोर्स है, this is UPSC past year prelims का डिस्कशन का कोर्स। पिछले 10 साल के पेपर्स को यहाँ पर सब्जेक्ट वाइज डिस्कस किया गया है। जल्दी से ऐप पे जाइए और अपने रिक्वायरमेंट के अनुसार इस कोर्स को बाय कीजिए। मात्र 12 से 13 दिनों में आप इस पूरे कोर्स को ख़त्म कर सकते हैं और पिछले 10 साल के क्वेश्चंस आप बहुत ही जल्दी तैयार कर सकते हैं।
All right, so let us begin. इस पर्टिकुलर लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे ये वाले टॉपिक्स को, India Nepal territorial issue, OPCW की report, Indian Ocean Commission and Gilgit Baltistan का इशू। सो चार टॉपिक्स हैं, बहुत ही जल्दी से कवर करेंगे। Let us begin with a simple question. Kalapani is situated on a tri junction of. काफ़ी सिंपल सवाल है और काला पानी इस बार बहुत न्यूज़ में था। इसका सही जवाब है इंडिया, नेपाल, चाइना। सो काला पानी एक ऐसी लोकेशन है जो कि ट्राई जंक्शन पे लोकेटेड है इंडिया, नेपाल और चाइना के। देखते हैं ये बेसिकली मुद्दा क्या था। So as you can see, ये Nepal redraws political map by incorporating three disputed areas with India. So ये बेसिकली कहानी शुरू कब होती है? ये बेसिकली मई की बात है जब इंडिया के डिफेंस मिनिस्टर, हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने यहाँ पर वर्चुअल इनॉग्रेशन की थी एक नई सड़क की। ये 80 किलोमीटर लंबी सड़क थी जो कि हिमालय में जिसकी इनॉग्रेशन की गई थी, और ये जो सड़क थी बेसिकली कनेक्ट करती थी लिपुलेख पास के आसपास के इलाकों को। और यहाँ पर आपको मालूम होगा जो कैलाश यात्रा होती है, बहुत ही फेमस यात्रा है भारत में, इस पर्टिकुलर यात्रा को आसान करने के लिए ये सड़क इनॉग्रेशन की गई थी। अब जैसे ही ये सड़क इनॉग्रेट की, उसके कुछ ही समय के बाद यहाँ पे नेपाल के द्वारा कई सारे प्रोटेस्ट शुरू कर दिए गए थे, और इन प्रोटेस्ट के चलते नेपाल की गवर्नमेंट ने इस कंस्ट्रक्शन ऑफ रोड का प्रोटेस्ट तो किया ही, साथ ही में उन्होंने एक नया पॉलिटिकल मैप भी इशू कर दिया। और ये पॉलिटिकल मैप बेसिकली यहाँ पे इंपॉर्टेंट बन जाता है, जिसमें उन्होंने तीन एरियाज जो कि हिस्टोरिकली इंडिया के पास थे, कालापानी, लिम्पियाधुरा एंड लिपुलेख, इन तीनों इलाकों के ऊपर अपना दावा रखा है कि ये वाले जो तीनों इलाके हैं ये नेपाल की सोवरेन टेरिटरी का हिस्सा है, ना कि भारत की। और यहाँ पर ये विवाद बन गया जिसको लेकर अभी भी रेजोल्यूशन सामने नहीं आया है। खैर, आपके लिए इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि रेजोल्यूशन सामने आया है नहीं आया है, आपके लिए इंपॉर्टेंट ये है कि ये इलाके कहाँ पे लोकेटेड हैं और यहाँ पर ये प्रॉब्लम अगर आई तो क्यों आई। सो देखते हैं इसको, थोड़ा सा डिटेल्स जान लेते हैं। इंडिया और नेपाल बेसिकली इनका जो बॉर्डर है ये लगभग 1800 किलोमीटर तक का बॉर्डर है। कौन सी कौन सी इंडियन स्टेट्स के साथ बॉर्डर लगता है नेपाल का? वेस्ट बंगाल, यूपी, बिहार एंड सिक्किम के साथ इसका बॉर्डर लगता है। यहाँ पर जो डिसएग्रीमेंट आया है आपको बता चुका हूं मैं, वैसे तो कालापानी, लिपुलेख और लिम्पियाधुरा के लेके आया है, लेकिन एक और एरिया है जिसका नाम है सस्ता, सस्ता या फिर सुस्ता बोल सकते हैं आप इसको, जो कि बिहार में लोकेटेड है। ये जो बिहार वाला लोकेटेड एरिया है सुस्ता, ये आज ही नहीं, ये तो अक्सर काफ़ी टाइम से डिस्प्यूट में रहता है, लेकिन ये डिस्प्यूट इतना रेलेवेंट नहीं है बिकॉज यहाँ पर कुछ नेचुरल इश्यूज की वजह से ये प्रॉब्लम रहती रहती है। खैर, I will talk about Susta also, but before that हम काला पानी की बात करते हैं। सो, काला पानी का जो एरिया है सबसे महत्वपूर्ण क्यों बन जाता है? बिकॉज जो नेपाल अभी क्लेम कर रहा है काला पानी का एरिया, ये लार्जेस्ट टेरिटोरियल डिस्प्यूट है बिटवीन नेपाल एंड इंडिया। इसमें लगभग 37,000 हेक्टेयर्स ऑफ लैंड है जिसके ऊपर नेपाल यहाँ पर अपना क्लेम रख रहा है। And as I already told you, ये एक ट्राई जंक्शन एरिया है इंडिया, चाइना और नेपाल के बीच में। So I will show you the map also, just wait. यहाँ पर बेसिकली नेपाल ऐसा क्यों कर रहा है इसको हम समझ लेते हैं।
सो, यहाँ पर भारत और नेपाल के बीच में एक ट्रीटी साइन की गई थी, एक समझौता साइन किया गया था जिसको हम कहते हैं ट्रीटी ऑफ सगौली। और ये जो ट्रीटी ऑफ सगौली है किस किस के बीच साइन की गई थी? It was signed between the Gorkha rulers of Kathmandu और उस टाइम पर भारत में जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी इन दोनों के बीच में ये साइन की गई थी। और आज की डेट तक भी ट्रीटी ऑफ सगौली जो है वैलिड मानी जाती है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली आपको सवाल इस तरीके से भी आ सकता है कि ट्रीटी ऑफ सगौली भारत ने किस कंट्री के साथ साइन की थी। खैर, ये जो सगौली की ट्रीटी थी इसके चलते नेपाल ने कई सारे इलाके जो हैं वो भारत को दे दिए थे। नाउ अब नेपाल और भारत की जो बाउंड्री है इसमें आपको मालूम होगा नेपाल की शेप कुछ इस तरीके से जाती है, राइट। सो बहुत ही रफ हम एक बार ड्रॉ कर रहे हैं। यहाँ पर वाली जो बाउंड्री है और ये वाली जो बाउंड्री है ये असल में दोनों ही नेचुरल बाउंड्रीज हैं। यहाँ पर दो नदियां आती हैं जिसके बारे में आपको मालूम होना चाहिए। One is the river Kali जो कि यहाँ पे लोकेटेड है, ठीक है। रिवर काली के कई सारे और नाम हैं, रिवर शारदा के नाम से भी इसको जाना जाता है और इसको रिवर महाकाली के नाम से भी जाना जाता है। और राइट हैंड साइड पे यहाँ पर आती है रिवर मेची। आपने सुना होगा रिवर कोसी के बारे में, बट रिवर कोसी और रिवर मेची दोनों बहुत ही नज़दीक फ्लो करती हैं। रिवर मेची जो है वो ईस्टर्न बॉर्डर बनाती है और रिवर काली जो है वो एक तरीके से वेस्टर्न बॉर्डर बनाती है विद इंडिया, राइट। अब नेपाल क्या कहता है, ये इशू यहाँ पे क्यों आया? नेपाल बेसिकली ये कहता है, बात होती है काली रिवर के स्रोत को लेकर। नेपाल ये बोलता है कि काली रिवर का जो स्रोत है ये लोकेटेड है लिम्पियाधुरा में, which is higher in altitude than the rest of the river's flow. इसीलिए क्योंकि जो सगौली की ट्रीटी है वो ये बोलती है कि जो काली रिवर है वो नेपाल में आएगी, तो नेपाल बोलता है क्योंकि काली रिवर का स्रोत जो है वो लिम्पियाधुरा में है, इसीलिए लिम्पियाधुरा जो है वो हमारा हिस्सा होगा। इसके चलते नेपाल ने इन तीन इलाकों के ऊपर अपना दावा रखा कि लिम्पियाधुरा, लिपुलेख और काला पानी जो है ये तीनों काली रिवर के अंडर आते हैं, इसीलिए ये हमारे एरियाज होंगे। लेकिन इंडिया का यहाँ पे मानना क्या है, इंडिया ये बोलता है कि the border begins at Kalapani which says, which India says is where the river begins. So इस चीज़ को लेकर डिस्प्यूट है कि इंडिया ये मानता है कि जो रिवर है वो असल में काला पानी से स्टार्ट होती है, इसलिए बॉर्डर भी वहीं से स्टार्ट होगा। लेकिन नेपाल बोलता है कि रिवर जो है वो लिम्पियाधुरा से स्टार्ट होती है, इसलिए बॉर्डर लिम्पियाधुरा से स्टार्ट होगा। Now Kali originates in springs well below the Lipulekh Pass and the Sagauli Treaty does not demarcate the areas north of these streams. ये इंडिया का ओपिनियन है। इंडिया बोलता है कि काली का जो ओरिजिनेशन है ये होता है लिपुलेख पास से, एंड सेकेंडली सगौली ट्रीटी जो है इसके उत्तर के इलाकों को लेकर कुछ भी नहीं कहती, सब कुछ साइलेंट है। Very very important to note, यहाँ पर अगर आप देखें दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। इंडिया अपने दावे में दो इंपॉर्टेंट चीज़ें बोलता है कि यहाँ पर जो भी एडमिनिस्ट्रेटिव और, और रेवेन्यू रिकॉर्ड्स हैं, इवन अगर हम 19वीं सदी को वापस चले जाएं वो भी यही बताते हैं कि काला पानी जो है वो भारत की तरफ है।
एंड इसीलिए it is counted as part of Pithoragarh district which is now in Uttarakhand. At the same time Bharat ये भी बोलता है कि इस दावे के साथ साथ चाइना ने भी सन 2015 में इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट को रिकॉग्नाइज किया था और कहा था कि जो लिपुलेख पास का एरिया है वो इंडिया की सोवरेनिटी के अंडर आता है। सो, इन सब चीज़ों के चलते यहाँ पर ये डिस्प्यूट चल रहा है and now you can see this map very very clear carefully. ठीक है, ये इलाका है लिम्पियाधुरा का, ये इलाका है लिपुलेख का और ये इलाका है काला पानी का। सो जो करंट बाउंड्री जाती है वो ये देख सकते हैं आप, डॉटेड लाइन है जिसके ऊपर मैं रेड लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ, ये वाली जो है करंट बाउंड्री जाती है। लेकिन नेपाल बोलता है कि ये जो येलो कलर का पार्ट है ये भी काली रिवर का ही जो एक तरीके से आप बोल सकते हैं ड्रेन्ड एरिया है, और क्योंकि लिम्पियाधुरा से रिवर ओरिजिनेट करती है इसीलिए ये वाला एरिया भी अब नेपाल का माना जाएगा। ये पूरा पूरा इशू है जिसको हमने आपके साथ बहुत ही ब्रीफ में शेयर किया है, जिसके चलते ये पूरा विवाद अभी भी चल रहा है, रिजॉल्व नहीं हुआ है। I am sure आप इसमें से रिकॉग्नाइज कर सकते हैं कौन से इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो आपको समझने हैं, जो आपको याद करने हैं। चलिए नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। ये एक रिपोर्ट आई थी OPCW की, आपको मालूम होगा अगर आप Current Affairs को काफ़ी समय से फॉलो करते आए हैं, सीरिया में 2017 में बहुत ज़्यादा खतरनाक अटैक हुए थे और ये जो अटैक्स हुए थे ये बेसिकली रासायनिक हथियारों के द्वारा किए गए थे और इसके चलते यहाँ पर ये वाली organisation, organisation for the prohibition of chemical weapons, basically ये चर्चा में आ जाती है। सो OPCW ने एक इन्वेस्टिगेशन एंड आइडेंटिफिकेशन टीम बिठाई थी जिसको कि IIT के नाम से जानते हैं, इन्वेस्टिगेशन एंड आइडेंटिफिकेशन टीम, ठीक है। और इस पर्टिकुलर रिपोर्ट में OPCW ने यहाँ पर IIT के द्वारा जो पहली रिपोर्ट है उसको रिलीज करवाया और उन्होंने ये कहा, साफ-साफ बोल दिया है कि Syrian Arab air force S double A F, ठीक है, इसकी फुल शॉर्ट फॉर्म है साफ, यहाँ पर सीरियन अरब एयरफोर्स ने केमिकल हथियारों का इस्तेमाल किया और अपने ही नागरिकों के ऊपर इन केमिकल हथियारों को यूज़ किया। सो ये क्रक्स है बेसिकली आपको, लेकिन यहाँ पर जानना होगा कि कौन से केमिकल हथियार थे, उनके बारे में क्वेश्चन आ सकता है साइंस एंड टेक के एरिया में। एंड सेकेंडली आपको जानना होगा कि OPCW बेसिकली क्या है, कब बनाया गया था, क्या इसकी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। सो वेरी शॉर्ट, वेरी शॉर्टली जल्दी से कवर कर लेते हैं। Organisation for the prohibition of chemical weapons for the first time explicitly blamed Syria for toxic attacks. ये जो OPCW की इन्वेस्टिगेशन एंड आइडेंटिफिकेशन टीम है IIT, इन्होंने अपने रिपोर्ट में कहा that the Syrian Arab air force use the nerve gas sarin and chlorine. ये दोनों ही नर्व गैसेस यहाँ पे यूज की गई थी, एक सेरीन और chlorine, 3 times in Lataminah Syria in 2017। So सवाल ये भी आ सकता है कि ये वाला एरिया कहाँ पे लोकेटेड है, लाटामिना ये सीरिया में लोकेटेड है। ऑल्सो कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताइए कि सीरिया का कैपिटल क्या है, राइट।
यहाँ पे सेरीन और क्लोरीन गैस की बात करते हैं तो सेरीन क्लियर है, कलरलेस है और टेस्टलेस लिक्विड है, इंपॉर्टेंट टू नोट। ये क्लियर, कलरलेस और टेस्टलेस लिक्विड है और इसमें कोई यहाँ पर ओडोर नहीं है, यानी कि कोई इसकी स्मेल नहीं है, लेकिन ये इसकी प्योर फॉर्म की बात हो रही है। अब लेकिन जैसे ही ये हवा में आता है, it can evaporate into a vapour and it can spread into the environment. और जब ये हवा में आके एक इवेपोरेशन हो जाती है, जब ये पर्यावरण में फैल जाता है, तब ये नर्व गैस की तरह एक्ट करता है और ये क्लासिफाइड है as a human made chemical warfare agent and it is also called as a nerve agent. Nerve agent basically काम कैसे करता है, ये आपकी बॉडी के अंदर एक बार चला जाए तो आपकी बॉडी का अगर मान लीजिए कोई ऑन स्विच है तो उसको ये ऑफ कर देता है, आपके सारे ग्लैंड्स और मसल्स यहाँ पे काम करना बंद कर देते हैं and once your glands basically आपके काम करना बंद कर दें, आपकी बॉडी बिकम्स यूजलेस। आप ऐसा मान सकते हैं कि उसके बाद आपकी बॉडी किसी काम की नहीं है, वो कुछ नहीं कर पाएगी। सो, इस तरीके से ये आपकी, क्योंकि नर्वस सिस्टम को अटैक करता है तो आपकी बॉडी को कंप्लीटली ख़त्म कर देता है। This is the use of sarin. And secondly chlorine है, it appears to be yellow green in colour, it does sink and displace breathable air, so it can asphyxiate people. So ये क्या करता है कि जो आपकी ऑक्सीजन है, जो नॉर्मल हवा जिसको आप ब्रीथ करते हैं, जिसको कि आप सांस लेते हैं, उसको ये सिंक कर, उसको ये दबा देता है और उसको डिस्प्लेस भी कर देता है, जिसकी वजह से आपके फेफड़ों में क्लोरीन भर जाती है and then you can be asphyxiated. Asphyxiated यानी कि आपको सांस आना बंद हो जाएगा, जिससे आपकी मौत हो जाती है। सो, ये दो गैसेज यहाँ पे इस्तेमाल की गई थी पर्टिकुलरली सीरियन अरब एयरफोर्स के द्वारा। एंड फाइनली जाते जाते अगर हम बात करें OPCW के बारे में, सो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट कन्वेंशन है, केमिकल वेपन्स कन्वेंशन। इस कन्वेंशन को इम्प्लीमेंट करने के लिए ये वाला संस्थान बनाया गया है OPCW। इसका मुख्यालय नीदरलैंड्स का जो एक बहुत ही फेमस शहर है हेग, यहाँ पे लोकेटेड है। OPCW was awarded the Nobel Peace Prize in 2013 क्योंकि इन्होंने कई सारे एफर्ट्स किए, कई सारी कोशिशें की to eliminate chemical weapons all across the world. In fact जो भी यहाँ पे सिग्नेटरीज हैं CWC के और OPCW के मेंबर्स हैं, वो यहाँ पर बेसिकली किसी तरह के केमिकल वेपन्स की मैन्युफैक्चरिंग नहीं कर सकते हैं, ये उस, उनके ऊपर जिम्मेदारी आ जाती है। इंडिया भी OPCW का मेंबर है और CWC का सिग्नेटरी है। CWC को रेटिफाई किया गया है 193 कंट्रीज के द्वारा। इंपॉर्टेंट टू नोट, इसराइल एक ऐसी कंट्री है, साइन किया है लेकिन रेटिफाई नहीं किया है, और तीन कंट्रीज ऐसी हैं दुनिया भर में जिन्होंने इस पर्टिकुलर कन्वेंशन के ऊपर सिग्नेचर भी नहीं किया है, which are Egypt, North Korea and South Sudan. Please remember this, very very important. ये तीन कंट्रीज जिन्होंने यहाँ पर इसके ऊपर साइन भी नहीं किया है। नेक्स्ट हम टॉपिक की बात करते हैं, छोटा सा टॉपिक है इंडियन ओशन कमीशन का। I will come back to the question, मैं आपसे बात करना चाहता हूं इंडियन ओशन कमीशन के बारे में। यहां पर आप देख लीजिए 2018 एंड 2019। काफ़ी लंबे समय से ये वाला कमीशन चर्चा में चल रहा है एंड ऑलमोस्ट मैं दो साल से एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि इसको लेके सवाल ज़रूर आएगा, अभी तक नहीं आया है। बट 2020 अगेन क्योंकि अनप्रेडिक्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा है इस साल में, आई एम होपिंग कि इस साल ये सवाल आ सकता है। नाउ ये सवाल क्यों रेलेवेंट है, क्यों चर्चा में है? यहाँ पे इंडिया को एडमिशन दी गई as fifth observer to the Indian Ocean Commission. ठीक है, इंडिया को एडमिशन दी गई as fifth observer to the Indian Ocean Commission. Important to note कि इंडियन ओशन कमीशन में इंडिया सदस्य नहीं है, ये केवल एक ऑब्जर्वर स्टेट की तरह काम करता है। So India has become the observer of Indian Ocean Commission. यहाँ पे जानते हैं इंडियन ओशन कमीशन बेसिकली क्या है। It is an intergovernmental organisation created by the Port Louis Declaration in 1982। Comment section में आप हमें बताइए पोर्ट लुइस जो है किस कंट्री के साथ संबंध रखता है। ठीक है, सो ये एक अंतर सरकारी संगठन है, पोर्ट लुई की डिक्लेरेशन से बनाया गया था 1982 में। ये नाउ यहाँ पर इस पर्टिकुलर डिक्लेरेशन को इंस्टीट्यूशनलाइज किया गया था 1984 में और ये इंस्टीट्यूशनलाइज किया गया था सेशेल्स में। आपको कमेंट सेक्शन में ये भी बताना है सेशेल्स किस कॉन्टिनेंट का हिस्सा है। ठीक है, और यहाँ पर जब इसकी इंस्टीट्यूशनलाइजेशन की गई सो आया पिक्चर में विक्टोरिया अग्रीमेंट, जिसके चलते इसका पूरा सेक्रेटेरिएट वगैरह सब कुछ बनाया गया। एंड नाउ फाइनली अगर हम देखें आईओसी एक ऐसी रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है अफ्रीका में कंपोज एक्सक्लूसिवली ऑफ आइलैंड्स। इसमें केवल और केवल द्वीप हैं, इसमें कोई भी ऐसा देश नहीं है जो कि नॉन आइलैंड कंट्री हो। ठीक है, which brings together five member states. केवल ये पांच मेंबर्स हैं जिसके बारे में आपको ध्यान रखना है, Seychelles, Mauritius, Madagascar, Reunion and the Union of Comoros. आप इस दृश्य को देख सकते हैं, ये जो सर्कल बनाया गया है, सेशेल्स हैं, यूनियन ऑफ कोमोरोस हैं, मैडागास्कर हैं, मॉरिशस हैं एंड रीयूनियन आइलैंड्स हैं। ये पांच आइलैंड्स हैं जो कि आईओसी का हिस्सा हैं। ऑब्जर्वर मेंबर्स कई सारे हैं, आप देख सकते हैं चाइना है, ईयू है, माल्टा है, International Organisation of Francophonie, Japan, UN India, ये सब इसके ऑब्जर्वर मेंबर्स हैं। ऑब्वियसली इसका जो मैंडेट है यानी कि इसका जो विजन है वो क्या है कि support its member states in the path towards sustainable development. So सतत विकास के लिए ये लोग काम करते हैं। बट आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है, मेंबर्स कौन से हैं, और कुछ कुछ ऑब्जर्वर्स आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर इंडिया चाइना जो हैं ये ऑब्जर्वर स्टेट्स हैं, ना कि मेंबर स्टेट्स हैं। इसको लेकर अब हम सवाल देख सकते हैं, which of the countries are the members of Indian Ocean Commission. अक्सर इसमें बच्चे गलती करते हैं कि अगर आपको गेस लगाना है तो आपको लगता होगा कि इंडियन ओशन है, तो इंडियन ओशन है तो इंडिया तो होगा ही, पाकिस्तान भी होगा, श्रीलंका भी होगा, बट ऐसा नहीं है। ये तीनों इसमें बल्कि नहीं है, ठीक है, केवल ये दोनों हैं, Madagascar and Mauritius. Option number C आपका सही जवाब हो जाता है। केवल और केवल आइलैंड स्टेट्स हैं जो कि इसका हिस्सा हैं।
फाइनली एक आखिरी न्यूज़ कवर करते हैं हम, और यहाँ पर मुद्दा है गिलगित बाल्टिस्तान का। गिलगित बाल्टिस्तान का जो मुद्दा है ये चर्चा में क्यों था? यहाँ पर बेसिकली क्या हुआ था, भारत ने पाकिस्तान के हाई कमीशन को एक प्रोटेस्ट यहाँ पे दर्ज किया। और ये प्रोटेस्ट क्यों दर्ज किया गया था? भारत ने पाकिस्तान के हाई कमीशन में प्रोटेस्ट दर्ज किया गया था। क्यों किया था? बिकॉज पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आया था जिसके चलते इन्होंने ये कहा कि गिलगित बाल्टिस्तान में चुनाव हो सकते हैं बाय असर्टिंग दैट पाकिस्तान। लेकिन भारत ने क्या कहा कि पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट का ये ऑर्डर जो है वो गलत है, क्योंकि Pakistani institutions have no locus standi on territories illegally and forcibly occupied by it. आपको मालूम होगा गिलगित बाल्टिस्तान का जो इलाका है ये असल में पीओके का पार्ट है। क्योंकि ये पीओके का पार्ट है और भारत ये बोलता है कि पाकिस्तान ने इसको इलीगली यानी कि अवैध रूप से और फोर्सिबली ऑक्यूपाई किया हुआ है, जिसके चलते इनके पास कोई लोकस स्टैंड आई नहीं है, जिसके चलते पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट का ये जो फैसला है कि यहाँ पे इलेक्शंस को कंडक्ट किया जा सकता है, ये फैसला यहाँ पर हम रद्द करते हैं। ये इसके चलते इंडिया ने प्रोटेस्ट लॉन्च इन किया कहाँ पर? पाकिस्तान के हाई कमीशन जो कि न्यू दिल्ली में बैठते हैं, उनको जाके प्रोटेस्ट को लॉन्च इन किया था। सो आप देख सकते हैं in lines with the diplomatic protocol forced by the guidelines on social distancing, a strong protest was registered by serving a demarche to the acting head of the Pakistani High Commission in New Delhi through a phone call. Right, reason आपको बता दिया है मैंने, थोड़ा सा और जानते हैं बेसिकली पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा था। सो पाकिस्तान की एपेक्स कोर्ट ने ये कहा कि यहाँ पर जो government of Gilgit Baltistan order 2018 है, इसके चलते एक केयर टेकर गवर्नमेंट एस्टैब्लिश की जाएगी और यहाँ पर प्रोविंशियल असेंबली इलेक्शंस भी होल्ड की जाएंगी। सो ये एग्जैक्ट ऑर्डर था, ऑर्डर का डेट है 2018, ठीक है। गिलगित बाल्टिस्तान ऑर्डर 2018 के तहत हम एक केयर टेकर गवर्नमेंट एस्टैब्लिश करेंगे और यहाँ पर प्रोविंशियल असेंबली इलेक्शंस भी होल्ड करेंगे। ये बेसिकली ऑर्डर था जिसके चलते भारत ने ये प्रोटेस्ट को लॉन्च किया था। अब एक तो ये कारण हुआ, दूसरी बात हमने जिसको हमने पहले भी डिस्कस किया था कि हाल ही में पाकिस्तान के द्वारा रिसेंटली अप्रूवल दिया गया था डायमेर भाषा डैम को। सो डायमेर भाषा डैम जो है ये भी गिलगित बाल्टिस्तान में लोकेटेड है और ये इंदस नदी के ऊपर बनाया जा रहा है। ये वो वाला डैम है जो कि काफ़ी लंबे समय से सुर्खियों में था, ऑलमोस्ट 1997 से इसको लेकर बात चल रही थी, लेकिन इंडिया के कई सारे प्रोटेस्ट की वजह से इस पर काम शुरू नहीं हो रहा था। फाइनली पाकिस्तान जो है वो चाइना के साथ मिल करके इस प्रोजेक्ट के ऊपर अब काम शुरू कर रहा है। सो ये दो कारण रहे भारत की, भारत के लिए जिसकी वजह से उनको ये प्रोटेस्ट यहाँ पर लॉन्च करना पड़ा। थोड़ी सी जानकारी आपको देना चाहूँगा with respect to Gilgit Baltistan.
आप इस मैप को यहाँ पे ध्यान से देखिए। सो जम्मू कश्मीर का ये बेसिकली इलाका है। अब आपको मालूम होगा कि after the removal of article 370 ये जम्मू कश्मीर का यूटी है और ये वाला जो यूटी है ये लद्दाख का है। अक्साई चिन डिस्प्यूटेड एरिया है और गिलगित बाल्टिस्तान या फिर जिसको कि हम पीओके के नाम से जानते हैं, ये भी एक डिस्प्यूटेड एरिया है। ये इलीगली ऑक्यूपाइड है पाकिस्तान के द्वारा। यहाँ पर इसको पाकिस्तान बोलता है गिलगित बाल्टिस्तान, भारत इसको बोलता है पीओके, लेकिन पाकिस्तान इसको बोलता है गिलगित बाल्टिस्तान। नाउ आप ध्यान से देखिए, आपकी लेफ्ट साइड में पाकिस्तान का मैप दिखाया गया है। पाकिस्तान में कुल मिला के चार राज्य हैं, एक है बलूचिस्तान, एक है सिंध, एक है पंजाब जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इनका area, and then is Peshawar, sorry Khyber Pakhtunkhwa, ठीक है। सो ये चार इलाके हैं, पेशावर इसका कैपिटल है, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब, बलूचिस्तान और सिंध, ये चार प्रोविंसेस हैं जो कि पाकिस्तान में आज की डेट में एग्जिस्ट करते हैं। पाकिस्तान यहाँ पर ये बेसिकली बोल रहा है कि हम गिलगित बाल्टिस्तान को अपना पांचवां प्रोविंस घोषित कर देते हैं और इसीलिए यहाँ पर एक केयर टेकर गवर्नमेंट एस्टैब्लिश कर देंगे एंड प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव असेंबली के यहाँ पर हम इलेक्शंस भी करवा देंगे। सो ये मुद्दा है। अगर हम गिलगित बाल्टिस्तान की हिस्ट्री की बात करें, सो रीजन आपको मालूम है ये princely state of Jammu Kashmir का हिस्सा माना जाता है, पाकिस्तान के कंट्रोल के अंडर है ये सिंस नवंबर 4 1947। सो तब जो इन्वेजन हुई थी तब से लेके आज की डेट तक पाकिस्तान के कंट्रोल के अंडर ही है। उस टाइम पर इसका नाम रखा गया था नॉर्दर्न एरियाज ऑफ पाकिस्तान, क्योंकि ये पाकिस्तान के बिल्कुल उत्तरी इलाके में लोकेटेड था, उत्तरी भाग में लोकेटेड था। और यहाँ पर कराची एग्रीमेंट उन्नीस सौ उनचास के तहत ये पाकिस्तान फेडरल गवर्नमेंट के कंट्रोल के अंडर आ चुका था। अब इसके बाद क्या होता है, एक नया ऑर्डर आता है 2009 में जिसका नाम था Gilgit Baltistan empowerment and self governance order, जिसके चलते नॉर्दर्न एरियाज को हमने गिलगित बाल्टिस्तान का नाम देना शुरू किया था, सॉरी पाकिस्तान ने। ये पर्टिकुलर ऑर्डर के तहत लेजिस्लेटिव असेंबली और एक काउंसिल की स्थापना भी की गई थी और इसी ऑर्डर को रिप्लेस किया गया था 2018 में, जिसको कि कहा गया गिलगित बाल्टिस्तान का order 2018। Supreme court of Pakistan ने इस ऑर्डर के तहत ये कहा है कि हम एक केयर टेकर गवर्नमेंट बनाएंगे यहाँ पर और साथ ही में यहाँ पर प्रोविंशियल असेंबली इलेक्शंस को भी होल्ड करेंगे, जिसके चलते भारत ने यहाँ पे प्रोटेस्ट को लॉन्च किया था। वैसे सवाल आपको इस पर्टिकुलर प्रोटेस्ट से नहीं आएगा, लेकिन सवाल आपको इसकी हिस्ट्री से आ सकता है, ये वाली जानकारी आपको होनी आवश्यक है। इसके अलावा अगर आप देखें 2018 का जो ऑर्डर है ये साथ में ये भी कहता है कि हम गिलगित बाल्टिस्तान को फिफ्थ प्रोविंस की तरह अकोमोडेट करना चाहते हैं and we want to integrate Gilgit Baltistan with the rest of the federal structure of Pakistan by legislative, judicial and administrative measures. Already आपको बता चुका हूं कि चार प्रोविंसेस हैं, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब और सिंध, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्या है, इंडिया यहाँ पे क्या बोलता है कि जम्मू कश्मीर के सारे इलाके जो हैं including Gilgit Baltistan, they are integral part of India. And finally before we end this, आपको पता होना चाहिए कि जो चाइना का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है under belt and road initiative, China Pakistan economic corridor, जिसको कि हम सीपीईसी के नाम से जानते हैं, that also passes through the Gilgit Baltistan. So India इसको लेके तो काफ़ी ज़्यादा परेशान है काफ़ी लंबे समय से, लेकिन अब जो है इंडिया ने प्रोटेस्ट लॉन्च किया था because of this particular order being passed by the Pakistan Supreme Court, right. So इसके साथ आपसे विदा लेता हूं। जल्द ही हम अगली वीडियो लेकर आएंगे जिसमें कि हम कुछ और टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे। कोरोना के टाइम पर सबसे अहम अगर डेवलपमेंट्स हुई हैं सो वो आईआर के टॉपिक में ही हुई हैं। इस बार के पेपर में कई सारे सवाल आईआर के टॉपिक से आ सकते हैं, प्लीज़ ध्यान रखिएगा, इस चीज़ को लाइटली नहीं लेना है। So I take your leave, thank you for listening, stay tuned and stay safe.